इज़्जत और तारीफ 1. इज़्जत और तारीफ मांगी नहीं जाती, कमाई जाती है 2. धोका भी बादाम की तरह है, जितना खाओगे उतनी अकल आएगी 3. हम जिनके कम होते हैं, अहमियत उनकी ज्यादा होती है 4. बात तजुर्वे की है दोस्त, जिसने एक रुपे कमाने के लिए संघर्ष किया हो, वह कडोडों रुपे मिलने पर भी घमंध नहीं करता 5. अगर आपके पास ज्यान है तो आप सब्द तो पढ़ लेंगे, लेकिन उसका अर्थ आपको अनुभब ही बता सकता है 6. जैसे मिट्टी उड़ती है तो बहुत उपर चड़ती है, लेकिन जब हवा का साथ छूटता है तो जमीन पर ही आगिरती है, कुछ लोगों का अभिमान भी ऐसे ही तूटता है 7. अपने वक्त और किस्मत पर कभी भी अभिमान ना करें, क्योंकि या कभी भी रुखते नहीं है 8. वैसे गलतियां ढूंडना भी कोई बूरी बात तो नहीं है, लेकिन बस उसकी सुरुवात खुद से होनी चाहिए 9. खुबसूरत बनने के लिए जितनी कोशिस करते हो, कभी नेक इनसान बनने के लिए भी इतनी कोशिस कर लो 10. आने वाले समय को काबू करने की महारत उसी को मिलती है, जिसने अपने अतीत से कुछ सीखा हो 11. अगर कोई खामोस है तो उसे बुझदिल मत समझो, जो सहना जानता है वह मूँ पर कहना भी जानता है 12. पता है गलती और गलत में क्या फर्क है बस नियत का 13. किसी सच्चे गरीब को कुछ पैसे दो तो पता चलेगा महंगाई के इस दोर में भी दुआएं कितनी सस्ती मिलती है 14. जिस दिन आप अपने दिमाग में बूरी सोच को अच्छी सोच से धो देंगे उसी दिन से आपको अपनी जिन्दगी खुसहाल दिखने लगेगी 15. जो सब की कदर करता है उसकी कदर कोई नहीं करता 16. चार चीज ऐसी है जिसका परीचे देना नहीं पड़ता वह अपना परीचे खुद देती है इत्र, मित्र, चित्र और चरित्र 17. अगर आपकी काम्याबी के सभी दर्बाजे बंद हैं तब भी उसकी एक कुझी आपके पास होती है और वह है महनत 18. खुस रहना है तो एक छोटी सी बात को आदत बना लो कि कोई कुछ भी कहे अपने दिमाग और दिल को सांथ रखो 19. हर कोई हीरे की तरह चमकना चाहता है पर कोई भी अपने आपको तरासना नहीं चाहता यदि आप एक हीरे की तरह चमकना चाहते हैं तो अपने आपको हीरे की तरह तरासना होगा 20. लोग केबल उसी चीज में दिलचस्पी लेंगे जो वे आपसे ले सकते हैं 21. लोग आपकी खुसियों को बरबात करने की कोशिस करेंगे क्योंकि वह खुद अपनी खुसियों को नहीं पा सकते हैं 22. आपका रुपिया पैसा आपको बैहतर या खुसहाल वैक्ति नहीं बनाएगी बलकि आपके द्वारा किया गया नेक कां यानि की परोपकार आपको खुसहाल वैक्ति बनाएगा 23. कोई व्यक्ति पैसा दान करने में तो संकोच करता है पर अपना समय खुब बरबाद कर देता है याद रखें पैसे से कहीं ज़्यादा मुलिवान समय है 24. आप सभी को खुश नहीं रख सकते और यदि आप कोशिस करते हैं तो आप अपने आपको खो देंगे सभी को खुश करने की कोशिस करना बंद करें और अपने मुलियों, सिध्यानतों और स्वयम का सम्मान करना सुरू करें 25. गुस्सा आपका सबसे बड़ा दुसमन है और धैर आपका सबसे बड़ा मित्र यदि आप गुस्से के एक पल में धैर रखते हैं तो आप दुखों के 100 दिनों से बच जाएंगे 26. यदि आपका मुस्कुराता हुआ चहरा और रोता हुआ दिल है तो आप सायद बड़े हो गए हैं 27. आप हमेशा सही नहीं हो सकते इस बात को सुईकार करना आपके लिए अच्छा है तभी आप सीखते जाते हैं और आप बहतर बनते जाते हैं 28. सराब बेचने वालों को कहीं नहीं जाना पड़ता और दूद बेचने वालों को घर घर जाना पड़ता है 29. जो आप से सबसे ज़्यादा प्यार करता है वही आपको सबसे ज़्यादा आहत कर सकता है No.30, हमारे द्वारा किये गए कार, हमारे द्वारा बोले गए सब्दों की तुलना में जोर से बोलते हैं, चीक कर अपने आपको महान बोलने से अच्छा है कि महान कार करो, जिससे दूसरे लोग तुम्हें महान बोले No.31, लोग आपकी सफलता को देखते हैं, इससे लोगों को कोई मतलब नहीं है कि यह सफलता आपने कितनी महनत और त्याग से पाई है No.32, अपना महत कभी कम ना समझो, यदि एक रुपिया एक लाख नहीं हो सकता तो एक लाख से यदि एक निकल जाए तो वह लाख भी नहीं हो सकता No.33, अभी जो आप हैं इसकी वज़ा सिर्फ आप हैं और कोई नहीं, किसी को दोस देने से आपका भाग नहीं बदलेगा, बलकि अपने भाग के लिए काम करके आपका भाग बदलेगा No.34, निरंतर पर्यास और अभ्यास के बिना आपकी परतीभा का अर्थ कुछ भी नहीं है, जिस परकार एक पत्थर को मुर्ती का आकार नहीं दिया जाए तो वह एक पत्थर ही लगेगा No.35, मंदिर मस्जित भी क्या खूब जगह है, जहां अंदर अमीर और बाहर गरीब भीक मांगता है No.36, सत्य बहुत ही सरल होता है, लेकिन जैसे ही हम उसका वर्नन करने लगते हैं, वह कठीन होता जाता है No.70, समस्या के बारे में सोचने से बहाने मिलते हैं, और समाधान के बारे में सोचने से रास्ते मिलते है No.38, यह दुनिया आपकी नकामी पर हस्ती है और आपकी सफलता से जलती है No.39, ज़्यादतर हमारा कठिन समय हमारे लिए एक आसिरवात के रूप में होता है नमबर 40 इंसान भी अजीब है लास को हाथ लगा कर नहाता है और बेजुवान जीव को मार कर खाता है दोस्तों आसा है कि आपको यह पंक्तियां अच्छी लगी होगी आपका साथ मेरा मनोबल बढ़ाता है इसलिए आपसे प्रातना है कि हमारे साथ जुड़े रहें और वीडियो को लाइक और सेयर करना बिलकुल ना भूलें और चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें धन्यवाद आपका दिन सुब हो